कितना अचार बिक जाता होगा अगर महीने का बात करें बस?
मैं तो ये हिसाब अब तो चल रहा है तीस हाँ पच्चीस तीस लाख का टर्नओवर में चल रहा है।
तब भी आपका पच्चीस तीस ऐसे ही बोल रही हैं आप पच्चीस तीस लाख का।
हाँ तो
हमारे बिग बी मतलब अमिताभ बच्चन से भी आप मिली हैं है ना?
जी अमिताभ बच्चन जी तीन बार बुलाए हुए हैं।
केबीसी में भी आप गई हैं स्टेज में।
नहीं केबीसी तो दूसरा चीज़ हम पर फिल्म किए थे।
मतलब बड़े बड़े चैंपियंस के पास भी आपने इतने सारे जो अवार्ड्स हैं वो आपने नहीं देखा होगा जितना सब कुछ चाची को मिला हुआ है यहाँ पर।
अब कृषि मंत्री में तो हमको लगभग बुझा रहा है जो दस कृषि मंत्री हमको सम्मानित कर चुके हैं।
सम्मानित कर चुके हैं। अच्छा।
दस कृषि मंत्री।
हाँ, विदेशों में भी जाता होगा आपका।
हाँ अचार तो सब जगह जाता है हमारा। हमारा लोग बहुत विरोध किया।
जी।
पुरुष प्रधान देश है, पुरुष भी खेती करते हैं, महिला कैसे हो गई? देखिए, हमको घर वाला ही घर से माने दो बेटी था, एक बेटा तो गरीबी के कारण हमको छोड़ दिए हुए था।
नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं The Indian Stories. जब हम किसान के बारे में बात करते हैं तो उस शब्द से आप क्या समझते हैं? आपके मन में एक यही कल्पना होती है कि एक ऐसा मर्द जो खेती बाड़ी कर सकता है, अनाज को उपजा सकता है और वो मार्केट तक बेच सकता है उसको। लेकिन हमारे साथ आपको Kisan Chachi आज नज़र आएंगी जो पद्मश्री से सम्मानित की गई थी 2019 में। बात करते हैं आखिर उनको Kisan Chachi ही क्यों कहा जाता है। बहुत बहुत स्वागत है चाची हमारे चैनल पे आपका,
आपका भी मैं स्वागत करूँगी कि आप इतना हाँ हमारे आप हमारे घर पर आप आए और आप इतना अथी से आए कि हाँ Kisan Chachi से दो शब्द सुनेंगे, इसके लिए हम काफ़ी आपको धन्यवाद दे रहे हैं।
आपके घर पर। अब थोड़ा सा ये बताइए कि आपको Kisan Chachi क्यों कहा जाता है?
थोड़ा क्यों बताएंगे, ज़्यादा बताएंगे।
बिल्कुल ज़्यादा ही बताइए।
आई हमको जो हम खेती करते थे ना, जहाँ तहाँ जो कृषि मेला लगता था, वहाँ पर अपना प्रोडक्ट्स रखे, उसमें पुरस्कार हमको मिला।
जी। जी।
तो उसके बाद में आ, सरकार का प्रपोजल चला 2007 में, जो जो अच्छा खेती करेगा ब्लॉक में अच्छा जो बहुत से किसान भरे तो उसमें जिसको अच्छा होगा तो उसको प्रथम पुरस्कार मिलेगा, तो उसका किसान श्री रहेगा।
हम्म।
और जो पूरे जिला में एक भर कर निचोड़ आएगा तो किसान भूषण रहेगा।
हम्म।
और जैसे Bihar में अड़तीस जिला है, अड़तीस जिला में जो एक गो होकर जाएगा तो अड़तीसों भूषण को एक किसान रत्न मिलेगा।
जी। हम्म। अरे वाह।
एक लाख, दो लाख, पाँच लाख।
हम्म हम्म।
तो वही हम एक लाख में थे, यहाँ से सत्रह अठारह किसान भरे हुए थे, उसमें हम चयन हुए। Bihar में पाँच सौ तैंतीस ब्लॉक है, उसमें सिंगल एक महिला हम हैं। हमारा लोग बहुत विरोध किया कि कृषि प्रधान देश है, पुरुष लोग खेती करते हैं, पुरुष प्रधान देश है, पुरुष भी खेती करते हैं, महिला कैसे हो गई, इसका चयन कैसे हुआ।
पुरुष प्रधान भी देश है, हाँ जी।
तो इस पर हमारा बहुत इंटरव्यू हुआ, उस इंटरव्यू में हम सफल रहे तो हमको मिला।
जी।
तो गाँव घर में जाते थे पहले भी, उसके बाद पुरस्कार मिलने के बाद भी जाने लगे। तो जेंट्स लोग थे से पढ़े लिखे से कहते थे, यही Kisan Chachi, किसान श्री है, यही किसान श्री है। तो बच्चे लोग को नहीं कहने आता था तो वही लोग सिखाते थे, अरे Kisan Chachi कहो ना, सीधा हो गया Kisan Chachi.
तो वही लोग बोले कि Kisan Chachi का नाम दे दिए।
हाँ Kisan Chachi, हाँ Kisan Chachi, बाकी इस सीमित ही रह गया। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी जब हमारे घर आए तो वो हमको किसान, हाँ 2010 में हमारे घर आए तो वही Kisan Chachi से ज़्यादा संबोधित किए।
जी, आपके घर आए वो। हाँ। जी जी।
और वो जो हमारा प्रोडक्ट्स जो आज इतना हम उसको पन्नी में पैक करते थे और ऊपर से हाथ से लिख करके लिखते थे कि स्वयं सहायता समूह आनंदपुर ज्योति और Rajkumari devi सचिव, और उस पर पाँच रुपया दस रुपया का जैसा पैकेट था वो लिखते थे, तब बिकता था।
हम्म हम्म हम्म।
तो वही माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे घर आए तो कहे कि ऐसे नहीं, Kisan Chachi का नाम से ही ब्रांड ब्रांड वो कहे कि इसका ब्रांड Kisan Chachi ब्रांड रहेगा।
ब्रांड बनना चाहिए। हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो वही उनके कहने से Kisan Chachi ब्रांड हो गया कर दिया।
ये सारी चुनौती तो आप बताएं कि मार्केट में किस तरीके का आपको मिला, लेकिन Muzaffarpur के सरैया के आनंदपुर एक छोटे से गांव में आप रहती हैं, घर का क्या सपोर्ट था? घर पे कभी लोगों ने मना किया कि भाई बाहर मत निकलो, क्योंकि जिस समाज से हम आते हैं हम लोगों को भी मना किया जाता है कि रात को बाहर नहीं जाना है, बहुत ज़्यादा बाहर का काम नहीं करना है, या फिर लगता है कि सेफ नहीं है अगर महिला बाहर निकलती हैं तो। तो घर का क्या कंडीशन था?
देखिए, हमको घर वाला ही घर से माने दो बेटी था एक बेटा, तो गरीबी के कारण हमको छोड़ दिए हुए था। जो ही ज़मीन दिए दे करके अलग कर दिए थे। तो अलग किए तो हमारे तीन बच्चे थे और तीनों बच्चे को खाने पीने रहने कपड़ा पहनने पढ़ाई लिखाई तो तो बहुत गरीबी था।
जी।
तो इसलिए हम खेत जो ही दिए उसमें अपने से काम किए और अपना नॉलेज यही खोले कि धान गेहूं का हम खेती नहीं किए, मक्का का खेती नहीं किए, हम जो भी किए सब्जी का खेती किए।
जी। जी।
हमारा दिल में माने यही क्या पता भगवान साक्षात थे कि हम सोचे कि धान गेहूं का खेती करेंगे छः महीना में पैसा आएगा, और सब्जी का खेती करेंगे दो महीना में पैसा आपको आ जाएगा।
जी।
कुछ भी खेती कीजिए, मिर्चाई लगाइए, कद्दू लगाइए, खीरा लगाइए, बैंगन लगाइए, जो भी चीज़ लगाइएगा ना, रमतोरई लगाइए, जो भी लगाइए, दो महीना में नकद आमदनी आपको हो जाएगा।
हम्म हम्म।
तो हमको तो गरीबी था, बच्चे लोग के खाने के लिए भी कठिनाई था, तो वही हम सब्जी का खेती किए और खेती से करके हम इतना आगे बढ़े।
कहीं हम सुने थे कि आप जो रिसर्च सेंटर है वहाँ से आप कुछ बीज लेके आती हैं, अलग तरीके से खेती करती हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगी?
देखिए, पहले जो था ना पूर्वज से था जो अपने खेत में जैसे बैगन हुआ तो उसको पक गया तो अपने से बीज निकाल लिया, रमतोरई हुआ अपने से बीज निकाल लिया करो। बाकी वो जो जिस समय पहले लगाइएगा ना तो वो अच्छा फल बड़ा बड़ा होगा। जैसे जैसे अपने बीज को आप रख करके और फिर उसी को फिर उसी खेत में लगाइएगा, क्वालिटी उसका अथी जो डाउन होते जाएगा।
हम्म। क्वालिटी कम होते जाती है, डाउन हो जाए। हाँ।
तो इसका हमारे यहाँ पर कृषि विज्ञान केंद्र पूसा यूनिवर्सिटी, कृषि विज्ञान होने से पहले से हम पूसा यूनिवर्सिटी जो समस्तीपुर में है वहाँ से हम लोग बीज लाते थे।
जी। अच्छा।
हम लोग को जानकारी था कि अच्छा बीज वहाँ पर मिलता है, ढोली पूसा तो वहाँ पर मिलता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इधर कृषि विज्ञान केंद्र यहाँ दो हज़ार में आए, उससे पहले से हम, हम नब्बे से खेती कर रहे हैं।
अच्छा। जब जाती थी तो लोगों का क्या रिएक्शन रहता था कि जब आप खरीदने चुनने जाती थी या समझने जाती थी कि कैसे कौन सी चीज़ लेंगे जिससे उपज बढ़िया होगा?
हाँ, तो लोग का था। अब कहीं कोई पहले तो महिला लोग नहीं ना जाती थी कोनो सामान लेने, तो कोई पदाधिकारी के लग में गए चाहे दुकानदार के लग में, तो पहले महिला जान करके हमको जल्दी देता था।
हम्म।
हो हमनी अतेक देर से खड़ा रही तभी न देला, आ एगो अलवा दे देला ओकरा के पहले, अरे महिला थी तब वो लोग ऐसे कर कर कहता था, लेकिन हमको सही से सामान मिलता था।
<laughs> मतलब किसी के बात को सुनना नहीं था वहाँ कि कौन क्या बात कर रहा है, अपना काम करते जाना है।
हाँ हाँ, वो लोग देखिए हमारे समाज में इसी तरह है, जो आगे बढ़ेगा ना उसको पर लोग खींचता है, तो उसके लिए हम उतना चिंता नहीं किए। हम सोचे कि हमारा काम करना है तो हम अपना लिए और आए। पूसा दूरी पड़ता था, सवेरे जाते थे, किसी तरह वहाँ दस बजे पहुँच जाते थे और लेकर के यहाँ पाँच छः बजे चल आते थे।
मतलब बड़े-बड़े चैंपियंस के पास भी आपने इतने सारे जो अवार्ड्स हैं वो आपने नहीं देखा होगा जितना सब कुछ चाची को मिला हुआ है यहाँ पर। तो कब से शुरू हुआ ये अवार्ड लेने का सिलसिला?
अवार्ड लेने का सिलसिला हम हमको दो हज़ार तीन से हुआ।
2003 से बुलाना शुरू हो गए लोग।
जी जी जी।
तो ये कितना मतलब लगभग होगा यहाँ पर आपके पास सम्मानित जो आपको किया गया उसका अवार्ड?
बहुत तो घरे पुरान हो गया तो फेंका हुआ है, फिर नया जो है सो ही है यहाँ पर।
अच्छा, अभी तक मिल ही रहा है एकदम, है ना?
हाँ, तब पुरान पुरान जो है से पीछे अपन हो जाता है, लेकिन ये नया मिला है सो सब है।
मतलब आमतौर पे हम लोग सोचते हैं ना कि कोई सेलिब्रिटी से मिलने का एक मौका मिल जाए, कभी कोई एक राजनेता से मिलने का मौका मिल जाए। चाची किस किस से मिल ली है वो तो मैंने देख लिया फोटोज़ में, यहाँ पर कितने सारे लोग थे। आप एक बार अपनी जुबानी बताइए किससे किससे मिल चुकी हैं आप अभी तक?
देखिए कितने ने मंत्री लोग तो बदलते गए आते गए।
हाँ, हाँ।
अब कृषि मंत्री में तो हमको लगभग बुझा रहा है जो दस कृषि मंत्री हमको सम्मानित कर चुके हैं।
सम्मानित कर चुके हैं।
दस कृषि मंत्री वैल्यूएट माने हम दो हज़ार सात से दस कृषि मंत्री होंगे, जो अब नाम सब आदमी को तो याद ना है तो भी याद है।
अच्छा, हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म।
सबसे पहले एक लाख रुपया दिए नरेंद्र सिंह कृषि मंत्री थे दो हज़ार सात में।
अच्छा, हाँ, हाँ। ये मतलब प्रोत्साहन राशि भी मिलता था आपको, है ना कहीं?
और नहीं, उस वो तो सरकार का था एक लाख रुपया।
सरकार का था, अच्छा।
एक बार वो था, एक बार कोई प्रोग्राम ऐसा हुआ था जब उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी पचास हज़ार रुपया हमको दिए थे।
अच्छा, हम्म।
तो वो हुए, फिर रेणु कुशवाहा हुए, नागमणि जी हुए, विजय चौधरी जी हुए, प्रेम कुमार जी हुए, अरे जितने मंत्री लोग उस समय से हेरा फेरा हुए, तो इतने मंत्री जी लोग तो फोन
जी, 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 जी। माननीय, अ, हमारे प्रधानमंत्री जी से भी आप मिली हैं, मोदी जी से भी।
हाँ, उनसे वो हमको बुलाए थे दो हज़ार तेरह में, छः सितंबर को बुलाए थे, तो वो भी सम्मानित किए हमको।
तेरह में बुलाए थे। हमारे बिग बी मतलब अमिताभ बच्चन से भी आप मिली हैं, है ना?
जी, अमिताभ बच्चन जी तीन बार बुलाए हुए हैं।
केबीसी में भी आप गई हैं स्टेज पर।
नहीं, के वी सिंह तो दूसरा चीज़ हम पर फिल्म किए थे।
अच्छा।
के वी सिंह में तो हुआ जो नाम पूछा जाता है, प्रश्न पूछा जाता है, उसका उत्तर दीजिए, तैसे तैसे पैसा का बढ़ोतरी होता है, वो नहीं हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
ये पूरे
आपके बारे में एक डॉक्यूमेंट्री दिखाया गया वहाँ पे, है ना, कि Kisan Chachi है।
नहीं, हाँ, वो लोग को चुनने के लिए दिखाया जाएगा। बाकी हमको जो बुलाए थे ना, पूरे भारत भर के पचास आदमी गया था, जेंट्स महिला दोनों।
अच्छा, अच्छा।
जो अच्छे अच्छे काम करने वाले के, उसमें जैसे जैसे बात वो किए तब धीरे धीरे दो ही आदमी को शिफ्ट किए।
हम्म, हम्म, हम्म। वहाँ पे आपका नाम पहुँचा।
हाँ, जो ज़मीन से अपने पैर पर खड़ा होकर काम किया था। देखिए काम हमको पूंजी है तो बहुत बड़ा बड़ा काम कर लिए, उसको वो नहीं शिफ्ट किए, उसको वो नहीं शिफ्ट किए जिसको जीरो पर थे और वो अपने पैर पर वो इतना आगे बढ़े, उसी को शिफ्ट किए।
जी। कभी महसूस होता है कि आप कहाँ पहुँच गई हैं? लोग इतना ज़्यादा आपको खोजते हैं, ढूंढते हैं, बातें करते हैं आपके बारे में, लोग सर्च करते हैं कि भाई Kisan Chachi कौन है। आप जोश टॉक Muzaffarpur में गई, वहाँ पे इतने अच्छे तरीके से आपने बताई कि मैं, मेरा नाम ये है, मैं इस प्रखंड से आई हूँ, आपका मैंने देखा अभी कल परसों में वीडियो, तो कभी महसूस होता है कि कहाँ पे पहुँच गए अभी तक संघर्ष करते करते?
देखिए जो अभी का अथी है ना, से लोग पूछता है कैसे चाची कैसे लिंक भेलक तो रउआ चल गेल, तो हम कहलिए हम तो जीरो रहली, हमरा तो आज भी लिंक न है। लोग घर में एगो कपड़ा चिकन पहन लेते है तो हाल ऐसा फोटो ऐसे खींच के आ मोबाइल पर से हाँ भेज भेज दैत।
<laughs> सेल्फी। हाँ।
आ हम तो यहाँ अथी मंत्री अमित शाह जी भी आयल रहथिन, हमरा कहाँ एगो फोटो घींचेला कुछो भेल जे हम घींचलहुँ, उतना वो सम्मानित किए, हम कहाँ कुछ घींचे, कुछ भी नहीं घींचे।
जी, जी, अभी तुरंत। जी, जी, जी।
तो ये सब तो नहीं लोग घींचा वहाँ हुआ किसी को, हाँ लोग हमको बुलाया, हम ऐसा बात नहीं है जो हम कहीं पर भी करते हैं जो वहाँ तक ले हम पहुँचे, हमको लोग खुशी से बुलाया।
आपको अपने काम से मतलब रहता है कि बस काम होना चाहिए। हाँ। मतलब इतना घूमते रहती हैं आप, कितने दिन घर पे रहती हैं ये बताइए?
देखिए घर पर तो रहते हैं, बाकी देखिए अब जब से Padma Shri मिला ना तब से लोग कहता है कि क्या हमारे काम का जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ गया है।
अच्छा।
दूसरे बात तो लोग एक न एक प्रश्न ऐसा करते हैं तो वो भी देखना पड़ता है।
हम्म, हम्म।
अपना काम जो है सो तो तबीयत खराब हो हम कुछ कम करते हैं, हमारा बेटा करता है, बहू करती है और करवाती भी है।
जी, जी। हम्म।
तो हम सब दिन, आज हमारा बेटा आप लोग का बात था तो हमको पटना जाना था, पाँच छः आदमी चला आया।
अच्छा।
आई ट्रेनिंग है, हम आदमी को रखे हुए थे ट्रेनिंग देने के लिए।
जी, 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 जी।
फिर बेटा कहा है माँ से तुम ही रह जाओ, हम ही जाएंगे।
अच्छा।
उसका काम बंद हो गया, कई जगह उसका काम करना है सो वो ख़त्म हो गया।
अच्छा।
आ, हम अपने काम किए वो नहीं हुआ।
महिलाओं के लिए क्या की हैं आप अपने गांव में? कितने लोगों को बढ़ाई, कितने लोगों को सिखाई, क्या-क्या की आप?
देखिए महिला को हम तो किए से किए, महिला लोग बढ़ चुकी है।
जी।
काहे कि पहले जो था ना, एक महिला घर से निकलती थी ना तो पड़ोसी में जो बड़ बुजुर्ग लोग रहते थे ना, कहते थे का बात है जो फलनवा के पुतोह रोज रोज सरैये देखा जे जाइत बा। आ हम हमको निकलने से महिला लोग को गद हुए, जो महिला निकल रही है सो अपना काम के लिए सही जगह पर जा रही है।
लोग सीधे इज्जत पे बात करते हैं कि अगर बाहर निकल रही तो कुछ ना कुछ गलत ही करेगी।
देखिए ये तो था इज्जत वाली बात जो है ना, बहुत सेंट परसेंट जो बड़ बुजुर्ग का जो अथी बात कहना जो हुआ सेंट परसेंट सही है, लेकिन ये लालू जी के सरकार में था।
जी। जी। जी।
माननीय, हाँ, मंग, जब से माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का सरकार हुआ, जंगल राज नहीं, हम जंगल राज कहला कहेंगे, उस समय वही आदमी था, आज भी वही आदमी है, विचार बदल गया, तो जंगल राज इसको नहीं कहेंगे, लोग को मानसिकता बदल गया, इसलिए बदला कि देखिए फिफ्टी परसेंट आरक्षण सब कुछ में लग गया, तो महिला सब महिला काम कर रही है, आंगनबाड़ी में है, फिर वो आशा में है, आशा में है, फिर आंगनबाड़ी में है, शिक्षक में, शिक्षिका में भी है, पार्टी पॉलिसी में भी है, सब में महिला बाहर आ गई।
जंगल राज था, हाँ। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ। समय के साथ-साथ वो जी, जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
पहले महिला सब जो जाती थी दबक कर जाती थी, देह हाथ तोप के ऐसे करके, आज देखिएगा कहीं भी देखिएगा महिला के काख में बैग, देह मोटा, आ हाथ में ऐसे फोन, आ बच्चा जो है सो अपने पति के दे दिए हुए, कह चलो लेके चलो।
हुँ, हुँ। हाथ में फ़ोन। हाँ।
बच्चा अपना उसका पति जो बेरोजगारी है तो जहाँ मीटिंग में जाती है तो अपने पति को लेकर जाती है, पति को दे देती है बच्चा, आए तो और बैग जो है पैसा वैसा वाला है तो कुछ, अब मैडम सबको तो लटकाना ही है, हम नहीं बैग लटकाते हैं, बाकी वो नियम है जो इसको लटका कर चलना, तो वो अपने बैग लटकाती है, फ़ोन से बात करती है, और पति को देती है जो बचवा लेकर के आप चलिए।
जी, जी। हाँ। हाँ। जी। अच्छा।
वो छोटा बड़का बचवा रहता है तो ठीक लगता है, और वो जो कपड़ा पर बचवा रहता है तो अब वो जो पति लेकर ऐसे ऐसे चलते हैं तो वो देखने में माने आपको, तो अब महिला स्वतः स्वतंत्र हो गई है, उसके लिए कोई बात नहीं।
देश बदल रहा है। जी। हाँ। जी।
हम महिला लोग से आशा करेंगे कि स्वतंत्र हो गए, सही बात है, पति पति होता है, मान सम्मान हमेशा होना चाहिए, ये माने हंसी में हम कह दिए, बाकी पति का मान सम्मान होना चाहिए।
चाची इतना हाँ। जी। जी। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी, जी। होना चाहिए।
पहले तो लोग सबको ही क्या खुमार रहता है, अच्छी अच्छा पति मिले, जब अच्छा पति मिल जाता है तो अच्छा बच्चा मिले, तो सब तो महिला ही रिक्वेस्ट करती है, अब भगवान उसको सब कुछ पूरा करते हैं।
जी। हुँ। जी, जी। देते भी हैं।
इस इसलिए हम न कहेंगे ये हाँ हाँ ये हम हंसी में कह दिए कितना स्वतंत्र हो गई है, ये बुरा बात नहीं है, अच्छा बात है।
संजोना ज़रूरी है उसको, हाँ। जी, जी, जी। जी, जी, जी। नहीं, नहीं। जी, हाँ।
और महिला लोग पति के मान सम्मान करे, काहे कि सिंदूर तो वही है, इसलिए कोई दो बात नहीं करे।
जी। इतना आप बाहर गई हैं, कभी होटल में गई, कैसा लगता है जब आपको कभी 5 स्टार होटल में मौका मिल जाए, 4 स्टार होटल मिल जाए, तो जाती हैं तो पहले क्या लगता है, कुछ समझ में आता है? कभी-कभी ऐसा नल रहता है जिसको खोलना नहीं स पता चलता, हम लोग भी कभी-कभी गए हैं, पता ही नहीं चलता शुरू कहाँ से होगा।
पाँच छः तरह का नल हो गया है, माने दूसरा जैसे ऐसे टिपिए तो अपने आ जाएगा, दूसरा हाथ लगाइए तो आ जाएगा, फिर इधर माने नल का तो आप कहे, दूसरे में भाई जी हाँ इससे बुरा नहीं ना है, बाथरूम भी है तो उसमें कई तरह का हो गया।
जी। हुँ, हुँ। जी। न नहीं, नहीं। जी, हाँ।
दिल्ली का जाइएगा बड़े होटल में तो अपने से टिप दीजिए, बस आपका रेटिंग हो जाए। तो बहुत तरह का अच्छा अच्छा चीज़ देखें, लेकिन जो सोचे हुए नहीं थे, जो हम लोग के लिए ज़मीन था, बाहर हम लोग को बाहर जाने का व्यवस्था है, तो हम तो बहुत कुछ देख लिए।
हाँ। जी। हुँ।
एक यही चीज़ नहीं देखे, कहीं भी भगवान को नहीं देखे, काहे नहीं, कहीं भी नहीं।
भगवान का स्थान नहीं दिया गया कहीं भी।
लोग हमको बहुत लोग समाज में है ना कहता है कि सब तो नेते के जोरे रहते हैं, आ खाली यह सब देखैले, तो का भगवानों से कहीं भेंट करे जाओ ना, तो अब भगवान से अपना पैसा हुआ नहीं जो उसमें दस हज़ार बीस हज़ार खर्च करके जाए। काहे पैसा आता है तो हमेशा Business में लगाते रहते हैं, समय न निकालते हैं तो कहीं भगवान से भेंट करने जाए।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
तो लोग हमको ताना वाना देता है क्या?
तीर्थ स्थान पे जाना चाहिए।
हाँ, लोग हमको देता है कि सब तो घूमिए लेली, लोग से तो भचर भचर करैले, एगो भगवानों कहने कहीं तो न गेले।
जी।
तो भगवान के यहाँ कहीं हम।
घूमने का मौका नहीं मिल पाता आपको, है ना?
अब देखिए दिल्ली में हम थे, दिल्ली में प्रगति मैदान मेला के समय जाते हैं ना, तो उस समय भी हम कार्तिक पबनी करते थे।
समय जी।
हमारा गोड़ यहाँ पर लगाता था और हम फल फूल खा करके रह जाते थे।
अच्छा। हुँ, हुँ।
बाकी वहाँ पर हम मालिक थे, बेटा थे, तो हम कहे कि हे चौधरी जी, जमुना जमुना तट पर कितना कार्तिक पबनी लोग करते थे, हमहूँ चल जाइले करे।
हुँ।
आ वहाँ जैबू तो दस बार जतो तो स्टॉल न लगावे देतो, तो उहो न देखे।
हाँ। अच्छा, ये जो अचार जो आप बनाती हैं उसमें मतलब क्या ऐसा डालती हैं जिससे Kisan Chachi का अचार इतना फेमस है?
देखिए लोग कहता है ना, आप कोनो काम किए आ तनिका भर उसमें गड़बड़ी हो जाए चाहे कुछ हो, तो कहते तनिको निमन है, एकरा कहियो निमन है, तो औरो आपको आपको होगा जो हम कहियो निमने न कैले तो रहे तो।
हुँ। हुँ, हुँ।
माने आज माने पहले के ज़माना में दादी माई लोग बिना तेल के अचार बनबै आ पाँच साल छः साल के अचार रहे बिना तेल के।
हुँ, हुँ। बिना तेल का बनाते थे।
वो उस समय तेल कहाँ मिलता था उतना।
अच्छा, हाँ।
आ तो वो माटी के हड़िया में लोग रखै, नूनी उचरै, जब पसिझै तो खाए में एकदम अच्छा लेखा में।
हाँ, स्वाद लगता है, हाँ।
तो लेकिन हमारा जो ट्रेनिंग ज्योति मैडम हमको दी है, शुद्ध तेल, आप नमक का चीज़ जो भी बनाइएगा ना प्रिजर्वेशन के लिए, नमक सही रहना चाहिए और तेल भी मात्रा का सही रहना चाहिए।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
दोनों मात्रा आपका ए टू जेड है, अचार कभी भी ख़राब नहीं।
हुँ, हुँ। जितने लोग आपको देख रहे हैं, क्या अपनी तरफ से संदेश देना चाहेंगी? जितने लोग मतलब थक जाते हैं बहुत, नौ मतलब अपनी जवानी में ही थक जाते हैं, उनको लगता है कि काम करना करने से उनका जो है वो शरीर घटते जाएगा।
देखिए हमको बीमारी फेफड़ा हमारा सिकुड़ गया है, न तो काम करने के लिए आज भी जहाँ रहते थे तो काम करते ही रहते हैं।
जी। जी, बहुत सारी महिलाएँ हैं जो बहुत कुछ नहीं कर पाती हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगी आप?
आज नहीं, देखिए मन का इलाज तो कहीं नहीं है।
जी।
हर आदमी का सोचेगा कि हमारा काम करना चाहिए, हमको अपने पैर पर खड़ा होना चाहिए। जब तक ले कुछ छोड़िएगा नहीं तब तक ले आपका नाम नहीं होगा। इतना देखते हैं साधु धर्मात्मा लोग घर छोड़ देते हैं। महावीर जी हुए, बुद्ध भगवान हुए, यहाँ महावीर बुद्ध का कर्म महावीर का जन्मभूमि है यहाँ।
स्थल है। जी, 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 जी।
जब तक ले कुछ छोड़िएगा नहीं। अब बहुत लोग है जितना माने पति पर इतना फैसिलिटी मिल रहा है तो वो मिल रहा है, उस फैसिलिटी को छोड़कर काम करने का मन करेगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब बहुत लोग है जो फैसिलिटियों पति पर कर रहा है तो ये सोच रहा है जो हम भी कुछ करें, हम भी पहचान बनाए, हम भी कुछ करें, दूसरे को आगे बढ़ाए, तो ये होना चाहिए।
नहीं करेगा। पहचान बनाए अपना। हुँ, हुँ।
अब बहुत लोग है तो हमारा तो मिलिए रहा हम बना लेली खा लेली, मोबाइल देखते बारी, टीवी लगाइए दिले बड़ा सीमित। तो उसको आप क्या कीजिए, घर से निकालिएगा, कहिएगा चलिए काम करने के लिए।
जब तक ले आपका मन नहीं जगेगा, आप कुछ करिएगा नहीं, कुछ चॉइस नहीं होगा तो थोड़ा ही कुछ कर सकते हैं।
जी।
तो।
चलिए, तो कैसा लगा आपको Kisan Chachi का पूरा बातचीत हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और बड़े मतलब आसानी से इन्होंने बात किया, बहुत सिंप्लिसिटी से इन्होंने बताया। हम ये देखते हैं ना कि हम कहीं जाते तो हमारे सेल्फीज़ होते हैं, हमारे फ़ोटोज़ होते हैं। इन्होंने बड़ी अच्छी बात कही थी कि मेरा कहीं फ़ोटो नहीं है, अभी जस्ट अमित शाह ने इनको सम्मानित किया, लेकिन इन्होंने कहा कि मुझे पता ही नहीं है फ़ोटो कौन लिया, कहाँ गया, कैसे गया। तो इन्होंने यही कहा कि मतलब बढ़ते रहना चाहिए, अगर आप कोई चीज़ छोड़ेंगे नहीं तो आप बहुत आगे नहीं जाएंगे। जितने लोग देख रहे हैं अपनी पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इनकी तरफ से एक यही संदेश है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी और एक नई जानकारी के साथ। Thank you so much.